असलाम अलेकुम जिस दरह मलिक फ्रम यूवर्ड लाइटिंग को आज आपको एलेटी बलब की युनिवर्सल कोडिंग बताएंगे यानि कि उनकी बॉडी की शेप है उसको युनिवर्सल तोर पे क्या कहा जाता है जिससे आप बॉडी की शेप को समझ सकते हैं घर बैटे तो वहाँ पे जो है वो एलेटी बलब की मखसूस इसको बताथा यूवर्डी की मखसूस को बताता है तो अगर आप अपना पर और लेंश करवाते हैं आप बॉड magari अगर ओनलैई पर चेस को आपशानी होगी वोर्डिंग के बारे में समझने में कै opioid क्यों सूंसे वाटिज वो पकिसान में ही बन रही है, इंपोर्ट नहीं हो रही, ए 50 की बाड़ी युनिवर्सिल तोर पे 0 वाट या 1 वाट के बलब को कहा जाता है, उसके बाद आ जाता है, 3 वाट, 3 वाट के अंदर जो बाड़ी होती है, उसको ए 55 का नाम दिया जाता है, 1 वाट और 3 वाट की नीच इंपोर्टरिट बाड़ी आ रही है, जैसे कि आप अपनी वीडियो में देख रहे होंगे, उसके बाद आपके आजाती है, 7 वाट की बाड़ी, 7 वाट की बाड़ी है, 9 वाट की बाड़ी में भी इस्तमाल किया जाता है, कहीं जगों पे यही बाड़ी जो है, वो 12 वाट मे बाड़ी किलाती है, दोनों में फरक नजर आ रहा है आपको, ए पेंसट बाड़ी के अंदर 12 वाट का बालब जो है, वो सेल होता है, 13 वाट का बालब भी इसके अंदर सेल होता है, इसके बाद, आए 70 आती थी बाड़ी, जो कि आप आना बंद हो गी है, और सिर्फ लोकल बन अगर आप 15 वाट के लिए टी शेप बाड़ी यह वाली बाड़ी जो है आप इस्तमाल कर सकते हैं आपको 15 वाट का अर्डर आता है इसके बाद आपकी आ जाती है 18 वाट की बाड़ी जोके ए 80 के लाती है 18 वाट के अंदर आपि नमाया फरक देख रहें सो वन वात तीन वात पांच वात सात, ॉबार्वाट Most ौश can दूरज के आप से वाट जिए के आप दिराड़ा वाट और 내ते बादि यह शहरुए पाकि पस्तानी बाटि होती हैं और इस में कोई प्रोप्लम यह वरंटी सेल कर सकते हैं और 35 वाट की बाड़ी आती है यह बाड़ी जो है वह आप 30 वाट और 35 वाट के लिए इस्तमाल करते हैं यह पाकिस्तानी बाड़ी होती है बट इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती वरंटी के अंदर सेल कर सकते हैं अगर आप कोई इस तरह कम्रीट होती है व्यां को हमारी आज की वीडियो पसांदा ही होगी अगर आपको वारत की पसांद है तो हमारे चैनल को लाजमी लाइक शेयर सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ करें जो करने आप्स हर के वाट्स एक प्लस ब्रैंटिक इसके हैं और दो से तीन देन के अंदर इंशाला हम आपका माल आपके घर डिलिवर कर देंगे